सौर ऊर्जा ये एक ऐसी शक्ति है जो हमारे चारों ओर उपलब्ध है, हर दिन, हर जगह। आज हम समझेंगे कि सोलर पैनल कैसे काम करते हैं, कैसे वे सूर्य की किरणों को बिजली में बदलते हैं और वे हमारे जीवन को कैसे बदल रहे हैं। इस सफर में हम गहराई से जानेंगे कि Solar panels की तकनीक क्या है और इसका भविष्य कितना उज्जवल है। Solar panels की बुनियादी संरचना को समझने से शुरुआत करते हैं। एक सोलर पैनल छोटे छोटे फोटोवोल्टाइक पीवी सेल्स से बना होता है। ये सेल्स सिलिकॉन से बने होते हैं, जो एक सेमीकंडक्टर मटेरियल है। इन पीवी सेल्स की खासियत यह है कि ये सूर्य की किरणों को सीधे बिजली में बदलने की क्षमता रखते हैं। सिलिकॉन की यह खासियत होती है कि इसमें इलेक्ट्रॉनों को छोड़ने की क्षमता होती है। सोलर पैनल में सिलिकॉन की दो परतें होती हैं, एक नकारात्मक चार्ज और दूसरी सकारात्मक चार्ज। जब सूर्य की रोशनी इन पर पड़ती है तो यह ऊर्जा इलेक्ट्रॉनों को उत्तेजित करती है, जिससे वे अपनी जगह छोड़ देते हैं। इस प्रक्रिया को फोटोवोल्टाइक इफेक्ट कहते हैं। यह तब होता है जब फोटोनों, यानी सूरज की रोशनी के कण, सिलिकॉन के इलेक्ट्रॉनों को प्रभावित करते हैं और उन्हें प्रवाहित होने के लिए मजबूर करते हैं। यह इलेक्ट्रॉनिक बहाव बिजली की एक स्थिर धारा उत्पन्न करता है, जिसे डायरेक्ट करंट डीसी कहा जाता है। लेकिन हमारे घरों में बिजली का उपयोग करने के लिए हमें अल्टरनेटिंग करंट एसी की जरूरत होती है। इसीलिए हमें एक इन्वर्टर की आवश्यकता होती है। इन्वर्टर वह उपकरण है जो Solar panels द्वारा उत्पन्न डीसी बिजली को एसी में बदलता है, ताकि हम इसका उपयोग अपने घरों और कार्यालयों में कर सकें। एक बार जब बिजली एसी में बदल जाती है तो यह आपके घर के विद्युत पैनल में प्रवाहित होती है, जहां से यह आपके सभी उपकरणों तक पहुंचाई जाती है। आपके लाइट्स, पंखे, फ्रिज और टीवी सब कुछ इस सोलर ऊर्जा से संचालित होते हैं। अगर आपके Solar panels आपके घर की आवश्यकता से ज्यादा बिजली उत्पन्न कर रहे हैं, तो वह अतिरिक्त बिजली स्थानीय बिजली ग्रिड में भेजी जा सकती है। इस प्रक्रिया को नेट मीटरिंग कहा जाता है। जब आप ग्रिड को बिजली वापस भेजते हैं तो आपको उसके लिए क्रेडिट मिलता है, जो आपके बिजली बिल को कम करता है। आज की आधुनिक Solar technology ने इसे और भी आसान बना दिया है। आप अब अपने फोन या कंप्यूटर पर अपनी सोलर पैनल प्रणाली की निगरानी कर सकते हैं। रियल टाइम डेटा से आप देख सकते हैं कि आपके पैनल्स कितनी बिजली उत्पन्न कर रहे हैं, आप कितना उपयोग कर रहे हैं और कितना ग्रिड में वापस भेजा जा रहा है। Solar panels का उपयोग केवल व्यक्तिगत घरों तक ही सीमित नहीं है। आज दुनिया भर में बड़े पैमाने पर Solar power प्लांट्स बनाए जा रहे हैं। चीन, अमेरिका, भारत और यूरोप के कई देश अब सौर ऊर्जा का उपयोग करके अपने शहरों और उद्योगों को बिजली प्रदान कर रहे हैं। यह एक स्वच्छ और नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है जो न केवल पर्यावरण को बचाने में मदद करता है, बल्कि बिजली की लागत भी कम करता है।
जीवाश्म ईंधन जैसे कोयला और तेल से ऊर्जा उत्पादन से कार्बन डाइऑक्साइड जैसी ग्रीनहाउस गैसों का उत्सर्जन होता है, जो जलवायु परिवर्तन में योगदान करती है। इसके विपरीत, Solar panels कोई हानिकारक गैसें नहीं छोड़ते। वे स्वच्छ और Green energy प्रदान करते हैं, जो हमारे पर्यावरण को संरक्षित करती है। Solar panels का एक और महत्वपूर्ण लाभ है बिजली बिल में भारी बचत। एक बार सोलर पैनल सिस्टम इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको महीने दर महीने बिजली के बिलों में कटौती का लाभ मिलता है। और यदि आपके पास नेट मीटरिंग है तो आप ग्रिड को बिजली बेचकर और भी अधिक बचत कर सकते हैं। इसके अलावा सरकारें Solar panels को बढ़ावा देने के लिए कई योजनाएं और subsidy प्रदान करती हैं। ये योजनाएं Solar panels को किफ़ायती बनाती हैं, जिससे आप इन्हें आसानी से खरीद सकते हैं और भविष्य में बिजली की बचत कर सकते हैं। Solar technology तेजी से आगे बढ़ रही है। नई और अधिक प्रभावी सोलर सेल्स विकसित की जा रही हैं, जो कम जगह में अधिक बिजली उत्पन्न कर सकती हैं। इसके अलावा Solar panels को विभिन्न सतहों पर लगाया जा सकता है, जैसे कि खिड़कियां, कारें और यहां तक कि सड़कें भी। आने वाले समय में हम और भी उन्नत और कुशल सोलर ऊर्जा प्रणालियों को देखेंगे। सोलर ऊर्जा एक ऐसी शक्ति है जो न केवल आपके घर को बिजली प्रदान कर सकती है, बल्कि पूरे ग्रह को एक हरित और स्वच्छ भविष्य की ओर ले जा सकती है। यह स्वच्छ ऊर्जा का स्रोत है जो आने वाली पीढ़ियों के लिए हमारी पृथ्वी को संरक्षित करने में मदद करेगा। धन्यवाद। अगर आप Solar panels के बारे में और अधिक जानना चाहते हैं तो आज ही Ghanpriya Energy सोलर प्रोवाइडर से संपर्क करें और इस स्वच्छ ऊर्जा स्रोत का लाभ उठाएं। इस तरह के जानकारीपूर्ण वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें।